सो गाइस आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप whatsapp यूज़ करते हो और आप देख भी सकते हैं whatsapp पे न्यू अपडेट आने के बाद कुछ लोगों को नीचे की तरफ चैट, स्टेटस, कम्युनिटीज़ और कॉल का ऑप्शन देखने को मिलता है। अगर आप नहीं चाहते कि आपको यहाँ पर ये जो ऑप्शंस हैं वो देखने को मिले, पहले जैसे ही आपका whatsapp में जो ऑप्शंस आते थे सेम एज it is ऐसे ही हो जाए, तो उसके लिए आपको क्या करना है, कुछ इसका सोल्यूशन है, मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ इसका सोल्यूशन क्या है। तो जैसे कि आप देख भी सकते हैं चैट, स्टेटस, कम्युनिटी कॉल्स, ये ऑप्शन सबको नीचे देखने को मिलने लगे हैं। तो इसको ऊपर कैसे लेके आना है, जैसे पहले थे वैसे ही कैसे करना है, उसका क्या सोल्यूशन है वो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। उसके लिए आपको करना क्या है, किसी भी ब्राउज़र में चले जाना है। यहाँ पर मैं क्रोम ब्राउज़र का यूज़ करूँगा। क्रोम ब्राउज़र मैंने ओपन कर लिया है। यहाँ पर सर्च बार में मैं लिखूँगा whatsapp, whatsapp old version, ये मैंने लिखा। यहाँ पर बहुत सारे लिंक्स आपको देखने को मिल जाएंगे, बहुत सारी वेबसाइट्स हैं, किसी भी वेबसाइट को आप ओपन कर लीजिएगा। मैं यहाँ पर पहले ही लिंक पर क्लिक कर लेता हूँ। यहाँ पर मैंने क्लिक किया। अब यहाँ पर आने के बाद आ, बहुत सारे वर्जन्स आपको देखने को मिल जाते हैं, ठीक है।
अब देखिएगा, सपोज कर लीजिएगा आपने जो है चौदह तारीख को ये अपडेट किया तो उसमें आपको ये ऑप्शंस देखने को मिल गए। तो आपको करना क्या है, इससे पुराना, एक हफ्ता पुराना, चार पाँच दिन पुराना कोई भी उठा लीजिए, ठीक है। यहाँ पर चौदह तारीख के अपडेट में मुझे ये देखने को मिले थे, तो मैं यहाँ पर नौ मार्च का कोई भी अपडेट उठा लेता हूँ और यहाँ से डाउनलोड ऑप्शन देखने को मिल रहा है मुझे। इस डाउनलोड के ऑप्शन पर मैं क्लिक कर देता हूँ। देख सकते हैं यहाँ से वो डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। अब यहाँ से डाउनलोड करने के बाद मैं उसको यहाँ से इंस्टॉल कर लूँगा और जो मेरा पुराना पहले वाला whatsapp था उसको आपको करना क्या है, ऐसे अनइंस्टॉल नहीं करना है, पहले आपको लेना है बैकअप। बैकअप लेना बहुत ज़रूरी है। जब तक आप बैकअप नहीं लेंगे प्रॉब्लम आपकी एज it is, problem आपको आएगी कि आपका जो डेटा वगैरह है वो डिलीट हो जाएगा। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप उसका बैकअप ले लें, then उसके बाद आप ये काम करें, आप जो है ओल्ड वर्जन का इंस्टॉल कर लें। और आपको एक और बात का ध्यान रखना है, जब उसको इंस्टॉल कर लें, अगर आपको अपडेट दिखाता है तो वो अपडेट नहीं करना है। अगर आप प्ले स्टोर पर अगर आप चेक करेंगे आपको अपडेट दिखाएगा तो उसको आपको अपडेट नहीं करना है, इस बात का आपको ध्यान रखना है गाइस, ठीक है। तो गाइस आज की वीडियो में आपको यही बताना था। होप आपको वीडियो अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till the bye, take care, love you.